नमस्कार मित्रों, मैं जितेंद्र और Adarsh dairy farm के नए वीडियो में आपका स्वागत है। मेरे बच्चे की दिली तमन्ना थी कि एक buffalo हमारे यहाँ रहे तो मैंने इस भैंस को परचेज किया हूँ। और इसके पहले मैंने एक गाय लिया था। बहुत सारे लोग कमेंट किए थे उस गाय के बारे में, गाय बहुत अच्छी है। और उसके बाद मैंने ये फ़र्स्ट लैक्टेशन की एक भैंस खरीदी है। इसको मैंने अपने गांव के बगल से ही लिया था, राजनाथ यादव जी के यहाँ से। भैंस फ़र्स्ट लैक्टेशन में छोटी सी भैंस है और ये घर के लिए, घर के, के मेंबरों को दूध खाने के लिए मैंने इसको परचेज किया है, नॉट बिजनेस के लिए नहीं परचेज किया है। ये बच्चा को दूध पिला के लगभग चार लीटर दूध दे रही है, चार पौने चार, जो कि हमारे छोटे से परिवार के लिए बहुत उतना दूध बहुत है। जिसमें मैं क्या करता हूँ कि दो लीटर दूध इसका निकाल देता हूँ, डेयरी पे भेज देता हूँ, और ये दो लीटर पौने दो लीटर दूध घर के लिए रख देता हूँ, जिससे सभी लोगों का खाना पीना हो जाता है। दो लीटर सुबह, दो लीटर शाम, और ये आठ लीटर दूध लगभग पर डे का कर रही है। और इसको मैंने फोर्टी थाउजेंड में परचेज किया है। मिलने को लोग चार पाँच हज़ार रुपये हमको फ़ायदा तुरंत दे रहे थे, लेकिन हमें सेल नहीं करना है, नॉट फॉर सेल है ये। ये घर के लिए परफेक्ट buffalo है, सीधी सादी भैंस है। और ये इसमें एक खासियत है, ये देखती है तो परेशान हो जाती है हमें देखने के बाद, और लगती है बोलने, और इसको जब मैं सहला देता हूँ तो ये शांत खड़ी हो जाती है। तो ऐसे ही सीधे जानवरों की आवश्यकता थी और भगवान की कृपा से हमें सीधी भैंस मिल गई है। तो आज का नया अपडेट यही था। नेक्स्ट आगे का अपडेट। और हाँ, लास्ट में ये बताना चाहता हूँ, मैं मैं ये भैंस एक तरह से एक प्रयोग के लिए लिया हूँ। अगर buffalo से हमें प्रॉफिट दिखेगा तो मैं अगर इसमें कम मेंटेनेंस मेंटेनेंस खर्च कम अगर आएगा, बीमारियाँ कम होंगी और हमें प्रॉफिट समझ में आएगा, तो हम चार पांच भैंस का एक छोटा सा और अलग सेट बनवाएंगे, उसमें पांच भैंस रखेंगे। क्योंकि कुल मिला जुला के हमें डेयरी पे दूध देना है तो फैट और एसएनएफ के हिसाब से में ही हमें रेट मिलेगा।
तो भैंस का फैट हमेशा फाइव प्लस रहता है। तो अभी इसका फाइव पॉइंट फाइव फैट और nine point three S N F आ रहा है, जिससे rate forty four, forty five आ रहा है। लेकिन अभी ये मात्र दस दिन की बच्चा दी हुई है। बच्चा आप लोग देखेंगे, बच्चा कटड़ा है, पाड़ा, मेल काफ है। तो धीरे धीरे जैसे भी एक महीना, दो महीना बीतेगा तो दूध इसका और मोटा हो जाएगा। तो rate fifty plus, fifty fifty five तक आएगा इसका। और जैसे जैसे समय बीतेगा, दूध गाढ़ा होता जाएगा तो उस हिसाब से साठ, पैंसठ, सत्तर तक भी भैंस का दूध डेयरी पे आ रहा है। तो अगर इसमें हमें कम खर्च में फ़ायदा समझ में आएगा तो हम एक छोटा सा सेट बनवाएँगे भैंसों के लिए, उसमें पाँच भैंस रखेंगे। अगर नहीं फ़ायदा समझ में आता है तो फिर हम अपने गाय को परचेज करेंगे। एक गाय मैंने लाया है, अभी एक गाय के लिए आज निकलेंगे। अगर भगवान की कृपा होगी, अगर मिल जाती है अच्छी गाय तो हो सकता है शाम तक आ जाए। उसका अपडेट मैं आपको अगले वीडियो में दूँगा। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर करें दोस्तों। बाकी धन्यवाद, नमस्कार।